नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम भी आप लोगों के आशीर्वाद से ठीक ही हैं। आप लोगों से एक बात कहनी थी। बात तो मैं रोज ही कहती हूँ, लेकिन आज कहनी है। एक्चुअली कहना ये है कि विश्वास और घमंड में कितना फ़र्क होता है। विश्वास और घमंड में बहुत थोड़ा सा फ़र्क होता है। मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, ये मेरा विश्वास है। मैं ये कर सकती हूँ, ये मेरा विश्वास है। मैं ही एक सिर्फ़ कर सकता हूँ, ये मेरा घमंड है। या मैं ही सिर्फ़ इसको कर सकती हूँ, ये मेरा गुरूर है, घमंड है। बस इतना सा ही फ़र्क होता है। लेकिन लोगों को लगता है कि सब बराबर है। सब बराबर नहीं होता है मेरे दोस्तों। और इस इतने से फ़र्क ने, इतने से फ़र्क ने कितनी दूरियाँ लाई हैं हर जगह, ये इस बात को समझने के लिए कोई भी नहीं तैयार है। खैर कोई बात नहीं, मैंने दुनिया का ठेका नहीं ले रखा है, मैं अपने भाव और विचार को रखती हूँ। कोशिश लेकिन यही करती हूँ कि अगर मेरी बातों को सुन करके कोई अपने अंदर जरा सा भी परिवर्तन लाए तो मुझे बेहद खुशी होगी। परफेक्ट हर इंसान नहीं होता है, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है, सबके अंदर कमी है, मेरे अंदर कमी, इनके अंदर कमी, उनके अंदर कमी, आपके अंदर कमी, कुछ ना कुछ कमी तो भगवान सबको देता है, संपूर्ण किसी को नहीं बनाता है। लेकिन फिर भी कुछ कमियाँ हमारे अंदर होती नहीं है, हम उसको देखी देखा में पैदा कर लेते हैं। वो ऐसे कर रही है, वो ऐसे कर रहे हैं, तो मुझे भी करना चाहिए, और हम यही गलत कर देते हैं। और ये गलती हम किसके लिए करते हैं? हमको लगता हमने उसका गलत किया। अरे उसका कितने दिन तक गलत करोगे, कब तक गलत करोगे? अरे जेकर सोच रही है रब तेकर का करी सब। तो जिसका ऊपर वाला नहीं बिगाड़ेगा उसका इंसान नहीं बिगाड़ सकता है। लेकिन तकलीफ थोड़े दिन के लिए होती है, थोड़ी देर के लिए होती है। जब ये पता चलता है कि वो मेरा अपना है, उसने मेरे साथ इतना बड़ा विश्वासघात किया है, तो तकलीफ अपरंपार होती है। इतनी तकलीफ होती है कि मैं उनको शब्दों में नहीं बयां कर सकती हूँ। खैर जो भी हो, ये मेरी विचार थे, बात थे। अगर आप लोगों को बुरा लगे तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। इसके अलावा मुझे एक बात और कहनी है। मुझे किसी ने कहा कि आपके घर में इतने सारे लैपटॉप होंगे और या मोबाइलें होंगी, तो आप वॉच टाइम वहाँ क्यों नहीं मतलब कह के करती हैं। तो फिर मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरी ही तरह बहुत सारी लेडीज़ ऐसी होंगी जिनके घर में बहुत सारे चीज़ें होंगी, पूरे खानदान में मिला करके कुछ नहीं तो पचासों होंगी। लेकिन मैंने आपसे शुरू में ही कहा था, मैं अब भी ये बात कहना चाहती हूँ कि जब मैंने इस चैनल को बनाया था तो सिर्फ और सिर्फ मेरा और मेरे हस्बैंड का सब्सक्राइबर था, मात्र मेरे और मेरे हस्बैंड दो लोगों का गिफ्ट इसमें था, दो लोगों ने डन किया था।
और मैंने उस समय ये आत्मविश्वास बनाया था कि मैं इस चीज़ को कर सकती हूँ। मैंने क्या किया था उस समय, मैं इस चीज़ को कर सकती हूँ। मैंने ये नहीं कहा था सिर्फ़ मैं ही ये कर सकती हूँ, क्योंकि घमंड में और विश्वास में, आत्मविश्वास में बहुत थोड़ा सा फ़र्क होता है। मैंने कहा था मैं इसको करने की पूरी कोशिश करूँगी और मैं कर सकती हूँ। और दूसरी बात यह है कि जब मैंने इस चैनल को बनाया था तो उसके पहले मेरा एक चैनल है द्रव्ययन। मैंने अपने बेटे के नाम से पहले चैनल बनाया था द्रव्ययन। उसको मैंने घर वालों से कह के, रात बात रिश्तेदार सबसे कह के, मतलब खुशी थी ना, एक्साइटमेंट था कि अरे मैं तो यूट्यूब बना रही हूँ, तो मुझे बोलना था सबको, पचा नहीं पेट में, खलबली मची रही, जो भी मिलता अरे मेरा द्रव्यन है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। हाँ, दावे के साथ कहते रहे, रिक्वेस्ट के साथ कहते रहे, जहाँ दावा लगाने के साथ लायक था वहाँ दावा के साथ, जहाँ रिक्वेस्ट करने लायक था वहाँ रिक्वेस्ट के साथ। लेकिन नतीजा ये हुआ कि मुझे लास्ट में क्या सुनने को मिला, अरे जितना बाटे सब अपने ही लोगों ने लोगों ने तो किया है और इतना तो घर ही बनी हुई है, तब बत भइल बा। मतलब कहने का मतलब ये है कि घर के लोगों ने ही किया है, बाकी बाहर वालों ने तो नहीं किया है। उसी टाइम मेरे दिमाग में ये आइडिया आया, मैंने कहा चलो ठीक है, ये तो घर वालों का एहसान, मतलब कुछ लोगों ने व्यंग बोला, कुछ लोगों ने कुछ कहा, कुछ लोगों ने कुछ कहा, मुझे जैसे लग रहा था सूल की तरह चुभ रहा था कि क्या मतलब मैं नहीं कर सकती हूँ, मैं आखिर लोग कर रहे हैं तो क्या, हाँ मुझे टाइम लगेगा आगे बढ़ने में, मैं मुझे ये पता था कि मुझे टाइम लगेगा। कारण ये है कि आज के दौर में जो चीज़ें ट्रेंड में चल रही है मैं वो कतई नहीं कर पाऊंगी, तो मुझे टाइम लगेगा। दीदी से कहो, दीदी से एक हो इसको बजा दो, बजा दो बेटा, धीरे से धीरे से। तो मैंने यही सोचा कि मैं करूंगी। मैंने इस चैनल को बनाया, फिर ये नीरू पांडे लव मैरिज, फिर मैंने जब इस चैनल को बनाया, मैंने किसी से नहीं कहा, किसी से मैंने कहा ही नहीं कि मैंने कोई चैनल भी बनाया है। क्यों नहीं कहा? क्योंकि उस चैनल के मामले में मैंने बहुत सारी बातें सुनी थी, बहुत दुख हुआ था मुझे, मैंने बहुत कुछ सुना है। इसीलिए मैं ये सब वीडियोज क्यों बनाती हूँ, मेरा वीडियो बनाने का सिर्फ इतना मतलब होता है कि चलिए ठीक है, मेरा मोनो नहीं हुआ है, मोनोटाइज नहीं हुआ मेरा चैनल, आप लोग देख सकते हैं एक वीडियो बनाने में मुझे कितनी मशक्कत करनी पड़ती है, कितनी मेहनत करनी पड़ती है। मेरा बच्चा दो मिनट के लिए नहीं शांत रहता है।
लेकिन फिर भी, लेकिन मैंने फिर भी हिम्मत नहीं हारी। और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग भी हिम्मत ना हारिए, हिम्मत से काम लीजिए, मंजिलें ज़रूर मिलेंगी। हौसले बुलंद हो तो मंजिलें अपने आप मिलती हैं। मुझे भरोसा कभी कभी दुख होता है। मैंने शुरू में ही कहा था कि मुझे रो करके व्यूज़ नहीं चाहिए। और मैंने किसी चैनल में अगर किसी वजह से रोया होगा तो इस वजह से रोया होगा। हाँ। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अब आप लोग हमको जो है इजाज़त दीजिए और प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिएगा। अगर कुछ बुरा लगे तो भी बताइएगा और अगर मैंने सही कहा होगा तो भी बताइएगा, क्योंकि आप लोगों के कमेंट से मुझे हिम्मत मिलती है, मुझे ताकत मिलती है। जब आप लोगों के कमेंट देखती हूँ तो मुझे सच में बहुत हिम्मत आती है। फिर मेरा मन करता है मुझे और भी आगे बढ़ना है, मुझे और कुछ करना है, क्योंकि हमारे साथ बहुत अच्छे अच्छे लोग मिले हैं, मेरे मेरे साथ बहुत अच्छे अच्छे दोस्त हैं। इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्या करूँ? अच्छा दोस्तों, बाय बाय, नमस्कार, प्रणाम, राधे राधे, जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत। आप लोगों से उम्मीद करती हूँ कि आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएँगे। खुश रहिए, मस्त रहिए। हाँ।